प्रदेश की कमनलात सरकार आंगनवाडियों को स्मार्ट बनानी की बात कर रही है लेकिन उमरिया जिले से आई इन दस्वीरों को देख कर कोई भी माता पिता अपने बच्चों को आंगनवाडी नहीं भेजेंगे दरसल उमरिया जिले में बिर्सिंग पूर पाली के वाड़ नमबर चार में बने आँगनवाडी भवनों को महस दो से तीन साल ही हुए है लेकिन इनकी हालत देख कर ऐसा लगता है कि शायद इन भवनों को सदियां बीच चुकी है ठेकेदारों और जिम्मेदारों के ब्रस्चचार के चलते इन भवनों की हालत इतनी कमजूर हो गई है कि इन भवनों के पास से जब ट्रेन गुजरती है तो भवन के चजजे तूट तूट कर गिरते हैं जिससे यह डर बना रहता है कि कहीं कोई हाथसा न हो जाए वहीं मामले में जिम्मेदारों का कहना है कि उन्होंने उच्चा अधिकारियों के सामने बात रखी है और जल्द ही इस और कारिवाई की जाएगी वार्ड नमगा टीन और वार्ड नमगा चार क्याने मारी के इंडिय जव्हाई के चुका है जिकार जा सकता है इसले हमारी वर्श्ट का रहा हो को सुचिना इसकी दे इन गई है और संबत्वाइब है बंसाट ती वह प्रारम किया जाएगा लाइट के लिए हमारे विभाग में ऐसा कोई फंड नहीं है तो जिले इस तर से जो एम बीबी है उनसे गारा टायप किया जा रहा है और यह अगर वो जाता है तो फिर जितने के इंडरों में फिटिंग का काम हुआ है कोहां आप कनेक्शन की समीधा देने में सक्षन हो जाए हुआ है